हेलो दोस्तों, RHA mushroom spawn lab and training centre के यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत है, जहां पर आपको मशरूम से संबंधित सभी प्रकार की जानकारियां उपलब्ध करवाई जाती हैं। और आज की इस वीडियो में हम लोग दोस्तों देखेंगे कि oyster mushroom के जो बैग भरते हैं हम लोग, उनको किस तरह से भरना चाहिए, बीज कैसे मिलाएं और पॉलीथीन को कैसे बंद करें, कितना दबाना है कितना नहीं, ये सारी ही बातें आज हम इस वीडियो में देखेंगे और देखेंगे कि कैसे बैग भरा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि oyster mushroom के बैग को कुछ हम इस तरह से भरते हैं। ये देखिए, जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि कुछ इस तरह से आपके बैग भरे जाते हैं। इसमें दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि पहले तो चार इंची भूसा भरते हैं। चार इंच भूसा भरने के बाद उसमें हम बीज की एक लेयर लगाते हैं। बीज जो होगा वो आपका किनारों से पड़ेगा। अभी आपको वीडियो में जैसा आप देख रहे हैं उसमें सब चीज़ दिखाई। ये हमारी जो चार इंच का जो भूसा है, कुछ इस तरह से आपको भूसे को भरना है, इस तरह से आपको दबाते रहना है, चारों तरफ से आपको दबाना है बैग को। अब ये देखिए, ये मशरूम का हमारा बीज है और इसको इस तरह से बीज को लिया जाएगा और ये साइड से किनारे से आप लोग देखिए कि इस तरह से हम लोग किनारे से बीज को डालेंगे। बीज में आपको बीज डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको बीज जो है वो किनारों से ही डालना है। इसमें लेयर विधि है ये हमारी दोस्तों, इसको हम लोग लेयर विधि कहते हैं। एक मिक्स विधि भी होती है, उसमें हम लोग बीज को पूरा मिक्स कर देते हैं भूसे में और बैग को कुछ इस तरह से भरते हैं। तो यहाँ पर बैग भरने की जो विधि है वो लेयर विधि है दोस्तों। अगर मिक्स विधि भी अगर आप लोग कर रहे हैं तो मिक्स विधि में भी बैग आप इसी तरह से भरेंगे कि बैग को आपको दबा दबा के ही भरना है चारों तरफ से, कोई भी लूज़ नहीं रखना है। ऐसा नहीं है आपने भूसा लिया और उसको भर दिया, तो इस तरह से हमें नहीं भरना है बैगों को। बैग भरते समय हमें यही ध्यान में रखना है कि आपके बैग में लूजिंग बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और उससे बचने के लिए आपको क्या है कि भूसे को दबाते रहना है अच्छे से साइडों से, और चार चार इंच की आप लेयर लगाते जाइए भूसे की। इसके बाद आप किनारे से बीज लगाइए। तो ये इस तरह से हम लोग देखिए बीज लगा रहे हैं और इसमें बीज लगाने के बाद फिर आप भूसा भर दीजिए चार इंच। अब कभी-कभी ये हो जाता है कि आप कुछ लोग पूछते हैं कि इसमें कितनी लेयर लगाएं, तो ये डिपेंड करता है दोस्तों कि आपकी पॉलीथिन का साइज़ कितना है। तो पॉलीथिन के साइज़ के हिसाब से आपकी लेयर ज़्यादा भी हो सकती है और कम भी हो सकती है। यहाँ पर आपको कि बीज इतना ही भरना है कि आपका जो है ऊपर से पॉलीथिन बंद हो जाए, इतनी जगह आपको छोड़नी है। बाकी का आप बीज को जो है वो भूसे को आप भर दीजिए। और यहाँ पर देखिए कुछ भूसे को भरा जा रहा है इस तरह से कि भूसे को आपको दबा दबा के ही भरना है। और पॉलीथिन कुछ लोग करते हैं जब उनको बोलते हैं कि दबा दबा के भरना है तो ज़्यादा टाइट नहीं दबाना है आपको और ज़्यादा आपको लूज़ भी नहीं रखना है। तो जिस तरह से वीडियो में दिखाया जा रहा है कि कैसे आपको भूसा भरना है और कितना दबाना है वो आप लोग खुद देख सकते हैं कि कैसे दबाया जा रहा है। इतना हार्ड भी नहीं दबाना और इतना लूज़ भी नहीं छोड़ना। और इस तरह से जब भूसे अब लगा दें आप चार इंची, तो ये इस तरह से बीज आप डालिए किनारों से।
तो आप लोग देख रहे होंगे वीडियो में कुछ दिखाया जा रहा है आपको और वैसे ही आपको काम करना है। अभी आपको आगे बताया जाए कि भूसे को आपको बांधना कैसे, क्योंकि बांधते समय भी कुछ लोग बहुत गलतियाँ कर देते हैं, बहुत ढीला बाँध देते हैं। तो आपको इसमें यह भी दिखाया जाएगा अभी कि किस तरह से आपको बैग को बांधना है। तो बांधने के लिए भी आपको पूरा बैग जो है नहीं भरना है, थोड़ी जगह छोड़ देनी है, जैसा कि अभी आप लोग देखेंगे वीडियो में कि पन्नी को हम लोग पूरा नहीं भरेंगे। तो कुछ इतना ही बस पन्नी भरी जाएगी और इसके बाद इस पन्नी को चारों तरफ से खींच करके बाँध दिया जाएगा दोस्तों। अब यहाँ पर बैग का साइज़ देखिए, आप लोग खुद देख सकते हैं। और ये मैं आपको पॉलीथिन का साइज़ बता दूँ दोस्तों, ये अठारह बाई चौबीस है। यहाँ पर हमारा जो अठारह है वो इसकी चौड़ाई है और चौबीस इसकी हाइट है। तो दोस्तों देखिए हमारा ये बैग कंप्लीट हो चुका है और इसको बांधा कैसे जाएगा वो आप देखिए, वो बहुत मेन होता है। इस तरह से खींच के इसको चारों तरफ से अच्छे से बांधते, बिल्कुल पॉलीथिन आपकी चिपकी होनी चाहिए भूसे से। और इस तरह से पन्नी को ऊपर से आप पूरा घुमा दीजिए और इसमें आप रबड़ लगा दीजिएगा। ये इसका बैग भरने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है और आपके बैग हमेशा आप इसी तरह भरेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। हर एक बैग से आपका जो है प्रोडक्शन होगा, कोई बैग आपका ख़राब नहीं होगा। तो रबड़ ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से आप रबड़ लगाएंगे, इसमें पूरा टाइट करके आपका भूसा जो है बिल्कुल अच्छे से दब जाता है और चारों तरफ से पन्नी को पूरा खींच के रख दीजिए। तो ये दोस्तों हमारा देखिए आज बैग तैयार हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों बैग हम लोग भरेंगे। अब दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसी तरह की आपको मशरूम से संबंधित अगर और वीडियो आप चाहिए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।